मुंबई में एक मॉडल के रेप के आरोप के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर विपक्ष ने हमला बोल दिया है। विपक्ष हेमंत सोरेन पर रेप के आरोपी होने का सवाल उठ रहा है। इस दौरान बीजेपी नेता लगातार हेमंत सोरेन को घेरने के लिए ट्वीट कर रहे हैं। बीजेपी नेताओं के हमले वाले ट्वीट देखिए। हरियाणा के बीजेपी नेता अरुण यादव ने तो अपने ट्वीट में congress पर ही सवाल उठाए हैं। उन्होंने ट्वीट किया है कि congress चुनावों के अल्पसंख्यकों का हितैषी होने का दावा करती है, लेकिन अब वो क्या करेगी जिसकी सरकार का मुख्यमंत्री ही रेप का आरोपी है। दूसरा ट्वीट बीजेपी नेता विकास प्रीतम सिन्हा का है। इन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि झारखंड के सीएम ने इतिहास रच दिया है, ऐसा इतिहास जिसके नज़दीक भी कोई पहुंचना नहीं चाहेगा। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रेप मामले के आरोपी हैं और कुर्सी पर बने हुए हैं। हेमंत की नैतिकता और आत्मा मर चुकी है और उनके इस पाप में राहुल प्रियंका भी भागीदार हैं। जहां जानिए पूरा मामला। दरअसल कुछ दिन पहले ही राष्ट्रीय महिला आयोग के साल 2013 में मुंबई की एक मॉडल के साथ कथित तौर पर हुए रेप की रिपोर्ट सामने आने के बाद मामले में संज्ञान लिया गया। NCW की अध्यक्ष रेखा शर्मा ने इस मामले में महाराष्ट्र पुलिस महानिदेशक को चिट्ठी लिखी है। मॉडल के साथ रेप मामले के झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन का नाम सामने आया था। मीडिया रिपोर्ट में झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन और सुरेश नागरे को मॉडल के साथ रेप के मामले में आरोपी बनाया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक साल 2013 में हेमंत सोरेन और सुरेश नागरे द्वारा न केवल मुंबई की मॉडल का रेप किया गया, बल्कि उसे और उसके परिवार को सार्वजनिक तौर पर घटना के बारे में बोलने के खिलाफ भी लगातार धमकी दी गई। रेप पीड़ित मॉडल की चिट्ठी वायरल मीडिया रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वायरल पत्र कथित और पीड़ित द्वारा लिखा गया है, जिसमें पिछले 7 सालों में हुई घटनाओं की जानकारी दी गई है। राष्ट्रीय महिला आयोग की चेयरपर्सन रेखा शर्मा ने मॉडल के कथित तौर पर रेप मामले में संज्ञान लेते हुए महाराष्ट्र के पुलिस महानिदेशक को चिट्ठी लिखी है। साल 2013 में इस मामले में पूरी रिपोर्ट दर्ज की गई थी। हेमंत सोरेन पर मॉडल से रेप का आरोप चिट्ठी में यह भी दावा किया गया है कि साल 2013 में सुरेश नागरे ने मॉडल से कुछ लोगों को मिलवाने के बहाने एक होटल में बुलाया, जहां हेमंत सोरेन समेत 3 लोग मौजूद थे। होटल में मॉडल के साथ रेप किया गया। चिट्ठी में कहा गया है कि जब वह मामले की शिकायत लेकर पुलिस के पास पहुंची तो वहां भी उसे प्रताड़ित किया गया।